पिछले वीडियो में हमने सिंपल और कंपाउंड माइक्रोस्कोप को समझा था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आई बटन पे क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। कहीं हम घूमने जाते हैं तो सबसे जो पहले काम होता है वो होता है फ़ोटो खींचने का। और फ़ोटो खींचने का काम कौन करता है? यस, Camera. लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि Camera काम कैसे करता है? नहीं ना? तो चलो आज हम इसी कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर करते हैं। ये तो सबको पता है कि Camera फ़ोटो खींचने का काम करता है और हमें एक परमानेंट इमेज देता है। Camera में अलग अलग पार्ट्स होते हैं, जैसा कि आपको इस पिक्चर में दिख रहा होगा। इनमें से जिनका मेजर रोल है उनको वन बाय वन में समझा देता हूँ। पहला है लेंस। Camera में जो लेंस यूज किया जाता है वो होता है कॉन्वेक्स लेंस। जब भी लाइट दूर से आती है तो कॉन्वेक्स लेंस उस लाइट को कॉन्वर्ज कर देता है और कॉन्वर्ज करके एक जगह पे फोकस करता है। लेकिन फोकस कहाँ पे करता है? तो कैमरे के जस्ट पीछे एक फिल्म लगी हुई होती है। आपने बचपन में इस तरह की फिल्म को देखा होगा जिस पर छोटे-छोटे फोटोज होते थे। तो बस इसी फिल्म पे लाइट कॉन्वर्ज होती है और इमेज का फॉर्मेशन हो जाता है। इसमें एक शटर होता है। जब भी हम फोटो खींचने के लिए क्लिक करते हैं तब ये झट से खुल जाता है और लाइट को अंदर आने देता है। दूसरा इसमें होता है डायफ्राम और अपर्चर। जिस तरह हमारी आंखों में प्यूपिल और आयरिस होता है, इस बीच वाले ब्लैक से डॉट को हम प्यूपिल बोलते हैं और इस प्यूपिल के आउटर सरफेस में आयरिस होता है। आयरिस प्यूपिल को कंट्रोल करने का काम करता है और प्यूपिल जो लाइट अंदर आ रही हो उसको कंट्रोल करता है, यानी कि कम ज्यादा करने का काम करता है। वैसे ही होता है अपर्चर और डायफ्राम। अपर्चर प्यूपिल की तरह है जो लाइट को कंट्रोल करता है और डायफ्राम इसकी आउटर सरफेस है जो अपर्चर को कंट्रोल करने का काम करता है। Camera में एक व्यू फाइंडर भी होता है जिससे हम अपनी आंखों से जिस भी ऑब्जेक्ट का इमेज लेना है उसको फोकस करते हैं, जैसा कि इस फोटो में दिख रहा है। ये होता है व्यू फाइंडर। तो मोटे तौर पर आपको इसके पार्ट्स के फंक्शन के बारे में पता पड़ गया होगा। चलिए अब जानते हैं इसके वर्किंग को कि Camera किस तरह से फोटोज को लेता है। जिस भी ऑब्जेक्ट का हमें फोटो लेना है उसको Camera लेंस के सामने रखते हैं, लेकिन उसकी डिस्टेंस लेंस की फोकल लेंथ से डबल होनी चाहिए ताकि इमेज क्लियर मिले। पहले तो हमें व्यू फाइंडर में देख लेना है कि ऑब्जेक्ट कहाँ पर है और Camera को उस पर प्रॉपरली फोकस कर देना है। कभी-कभी क्या होता है कि ऑब्जेक्ट दूर होता है और कभी-कभी पास में होता है, तो उसको मैनेज करने के लिए इसमें फोकसिंग रिंग होती है जिसको घुमाने पर हम उस डिस्टेंस को एडजस्ट कर सकते हैं। तो जब भी हम Camera को क्लिक करते हैं तो लाइट इंटर होती है और जल्दी से सब कुछ प्रोसेस होके लेंस एक इन्वर्टेड, रियल और छोटा सा इमेज बनाता है पीछे लगी फिल्म पर। फिल्म पर इमेज का फॉर्मेशन हो जाने के बाद हम उस फिल्म को निकाल लेते हैं Camera से और उसको कुछ केमिकल के साथ ट्रीट करते हैं जिससे कि इमेज परमानेंटली छप जाए। इस प्रोसेस को बोलते हैं नेगेटिव, क्योंकि जो इमेज बना है वो उल्टा बना है। इसके बाद इन इमेजेस को सीधा कर दिया जाता है, इसको बोलते हैं पॉजिटिव। और जो पॉजिटिव इमेज निकल के आए उनको हम बोलते हैं फोटोग्राफ्स।
तो इस तरह से ये पूरा लंबा प्रोसेस होता है, लेकिन बहुत ही फास्ट होता है, जिससे हमें तुरंत फ़ोटो मिल जाता है। तो आई होप कि आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।